जनाब, जम्मू कश्मीर की सियासत गर्म है और सियासत के हवाले से अगर बात करें तो इस बार जम्मू कश्मीर के अंदर अगर सबसे ज़्यादा मेजर सेटबैक्स किसी पॉलिटिकल पार्टी को लगे हैं तो वो जम्मू कश्मीर ApniParty है, या यूँ कह सकते हैं सैयद मोहम्मद AltafBukhari लेड ApniParty है, जहाँ इससे पहले भी कई सारे सेटबैक्स जम्मू कश्मीर ApniParty को मिले, लेकिन आज एक बड़ा झटका जरूर कह सकते हैं कि जम्मू कश्मीर ApniParty को मिला है, क्योंकि फॉर्मर मेयर जुनैद अजीम मट्टू ने कल शाम को ही जम्मू कश्मीर लेड जम्मू कश्मीर ApniParty को खैराबाद Good bye कह दिया और उन्हें यह साफ तौर पर कह दिया कि इस वक्त पर जहाँ पर जुनैद को मैंडेट भी दिया गया था पार्टी की तरफ से और सीनियर लीडर भी रहे हैं, और उसके बाद भी जड़ीबल से उनको कॉन्स्टिट्यूंसी में मैंडेट मिला, लेकिन मैंडेट मिलने के बाद भी उन्होंने जम्मू कश्मीर ApniParty से अपने आप को अलग कर दिया और यह कह दिया कि जनाब मैं अपने कोलीग्स, अपने प्रेसिडेंट सैयद मोहम्मद AltafBukhari को बेस्ट ऑफ लक कहता हूं इस इलेक्शन में, और अपने कोलीग्स को भी, और किसी के खिलाफ कोई शिकवे के लिए नहीं है। अलबत्ता जब मैं हज से वापस आया तो हज से वापस आने के बाद मैंने खुद से वादा कर लिया कि जनाब मैं उसी तरीके की सियासत करूंगा जो मुझे अपनी गाइडेंस से मिली है, ताकि मैं लोगों की सही तर्जमानी करूं। लेकिन सवाल यह है कि आखिरकार मैंडेट मिलने के बाद भी आखिरकार पार्टी की आइडियोलॉजी क्या है। इससे पहले भी एक्स एम एल ए नूर बटमालू नूर मोहम्मद ने भी कह दिया कि जनाब पार्टी की आइडियोलॉजी की वजह से वो पार्टी को खैराबाद कह रहे हैं, और जुनैद अजीम मट्टू भी वही कह रहे हैं कि पार्टी की आइडियोलॉजी और उनकी आइडियोलॉजी इस वक्त नहीं मिल रही है। लेकिन आइडियोलॉजी के चलते इस वक्त में देखें तो एक बड़ा मेजर झटका जरूर जम्मू कश्मीर ApniParty को लगा है। और अगरचे जम्मू कश्मीर ApniParty ने ऐलान कर दिया कि जनाब वो पूरे जम्मू कश्मीर के अंदर केवल 90 सीट्स पर, 90 सीट्स पर इलेक्शन, 60 सीट्स पर इलेक्शन लड़ेगी, लेकिन उसके चलते जिनको मैंडेट मिला था जड़ीबल से, उन्होंने भी मैंडेट मिलने के बाद भी पार्टी को खैराबाद कर दिया। और हाल ही में अगर AltafBukhari ने भी कह दिया कि इस इलेक्शन के टाइम पर ये सारी चीजें होती रहती है, लेकिन इस तरीके के मेजर सेटबैक्स मिलना किसी इस मौके पर यह कहीं ना कहीं से जरूर एक चैलेंज जो है उस पार्टी के लिए खड़ा हो सकता है। लेकिन आगे की स्ट्रैटेजी जुनैद की क्या रहेगी, किस पार्टी को रिप्रेजेंट करेंगे, किस पार्टी के थ्रू जो है वो इस इलेक्शन में हिस्सा लेंगे, वो देखने लायक होगा। फिलहाल तो उन्होंने कह दिया कि वो ApniParty को Good bye कह रहे हैं और वो AltafBukhari साहब को और जुनैद के मुताबिक उनके कोलीग्स को बेस्ट ऑफ लक कह रहे हैं। और उन्हें उन्होंने यह भी कहा है कि जम्मू कश्मीर ApniParty को वो फुल लिबर्टी दे रहे हैं कि उनके बदले में जड़ीबल कॉन्स्टिट्यूंसी के लिए वो किसी भी कैंडिडेट को उठा सकते हैं और उसमें उनकी कोई ऑब्जेक्शन नहीं होगी। लेकिन मजीद इस इलेक्शन के हवाले से और इस सियासत के दंगल के हवाले से क्या सामने आता है वो भी सबसे पहले हम आप तक पहुंचाने की कोशिश करेंगे, और कौन कहां जाता है और कौन कहां आता है वो भी सबसे पहले आप तक पहुंचाने की कोशिश करेंगे। तब तक के लिए मुझे और मेरे कैमरामैन मीर रईस को दीजिए इजाजत और शेख इमरान के साथ आप देखते रहिए श्रीनगर से Jammu Ladakh vision.